हेलो एवरीवन, मैं डिवाइन वेमनन आपके लिए TwinFlame की राइट नाउ की करंट एनर्जी। इस टाइम आपके पार्टनर का तो हार्ट ब्रेक हुआ है क्योंकि बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी बैटली है, वो तो मैंने आपको नाइट में ही बता दिया था। क्योंकि कहीं ना कहीं डिवाइन ऑर्डर है जो डीएफ आपको रूल्स के साथ अप्लाई करना पड़ेगा। ऑलरेडी आप लोगों ने डिटैच करके बहुत अच्छा किया है क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें एक एक्सेप्टेंस मोड पे लाने के लिए, ठीक है, न्यू अवेकनिंग बिगनिंग चल रही है, तो जब तक वो पूरी तरह से क्लैरिटी के साथ आपके साथ सॉलिड कमिटमेंट के साथ नहीं आते हैं, उन्हें उसके फेस पे छोड़ना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप उन्हें सपोर्ट करते तो कहीं ना कहीं वो फिर भटक जाएँगे, फिर से वो इल्यूज़न में फंस जाएँगे। क्योंकि एज उनकी लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें क्रिएट की जा रही हैं जो कि सोलमेट भी, जैसे हमने बोला कि आपके लाइफ में सोलमेट आ रहे हैं तो उनके लाइफ में भी सोलमेट आ रहे हैं। अभी वहाँ फिक्सिंग चल रही है कि उन्हें करना क्या है, क्योंकि कहीं ना कहीं घर वाले जो प्रेशराइज कर रहे हैं कि ये कर लो वो कर लो, ठीक है, कुछ भी करने के लिए प्रेशराइज कर रहे हैं, चाहे ज़बरदस्ती का काम समझ सकते हो कोई भी। अब ये मत यहाँ पे क्वेश्चन उठाइएगा कि मैरिज वालों के लिए नहीं है, अनमैरिड, अपने पैटर्न के अकॉर्डिंग देखें। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो स्टोरी अलग अलग होती है लेकिन पैटर्न एक ही होता है, ठीक है। कन्फ्यूज़न में मत रहा करो। बहुत सारे लोग यहाँ पे कहते हैं हमसे रेजोनेट नहीं होता, रेजोनेट नहीं होता क्योंकि आप इसको अप्लाई करने की ज़बरदस्ती कोशिश करते हो। अगर नहीं हुआ तो आपका पैटर्न भी तो अलग होगा, आपका डिमेंशन अलग होगा, आगे पीछे हो सकते हो। तो प्लीज़ इस चीज़ को क्लियरिटी के साथ आगे समझा करो। कोई इंडिकेशन मिला है तो आज नहीं हुआ तो कोई स्टोरी डिफरेंट टाइप से होगी, लेकिन पैटर्न यही होगा, ठीक है। तो कोई भी काम को वर्क लेके हो सकता है कि आपके पार्टनर अभी इल्यूज़न में उनको डाला जा रहा है या उनका टेस्ट ले रहे हो डिवाइन, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके पैटर्न के अकॉर्डिंग भी डिवाइन टेस्ट लेते हैं। अब वो आपके लायक बने हैं कि नहीं बने हैं ये भी देखना होता है, इसीलिए वो बहुत सोच समझ के आपको इंडिकेट करते हैं या आपके सामने वो चीज़ें लाते हैं जिससे आप समझ पाओ ये लेसन है, टेस्ट है या क्या है। वो आपका समझ होती है कि आप कितना समझ पा रहे हो कि ये टेस्ट है कि आपने गो विद द फ्लो में चलना है या इसके ऊपर वर्क करना है, ये इनर वर्क है, जो भी है वो आपको इंडिकेशन मिलता रहता है। लेकिन आप समझोगे तो आपके लिए सब रास्ते साफ हैं। तो अभी आपके पार्टनर के ऊपर यही काम चल रहा है कि उनको आपको सॉलिड कमिटमेंट देना है और उनको तैयार किया जा रहा है, और आपको यहाँ डिटैच करके आपको ये बोलना है कि गो विद द फ्लो में चलो, क्योंकि ये डिवाइन ब्लेसिंग है जो आपको सोलमेट दिए हैं, वो आपको कहीं ना कहीं वो डिटैचमेंट को फील नहीं होने देंगे कि आपका पार्टनर आपको याद कर रहा है, मिस कर रहा है, तो वहाँ पे वो रोक लगाई गई है, इसलिए आप लोगों को डिटैच किया गया है, ठीक है। तो घबराना नहीं है, यहाँ पे सब पैटर्न आपकी भलाई के लिए हो रहा है और कुछ इल्यूज़न आपके भी होंगे जो आपको वहाँ से निकालने की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं आप कंट्रोलिंग वे में अभी भी वहीं ना फंसे हों कि मुझे डीएम के साथ ऐसा रहना है। हो सकता है कि आपको भी अपने डीएम के साथ एक डिफरेंट टाइप से उनके साथ चलना पड़ेगा। अभी तक आप जैसे रूल बना के चलते थे कि नहीं आपको मेरे पैटर्न के अकॉर्डिंग या मेरे कंट्रोलिंग वे में रहना पड़ेगा, नहीं, अब आपको अनकंडीशनल लव में आना है। ये अब आपको अनकंडीशनल चैप्टर पढ़ाया जा रहा है, जिसकी वजह से आपको समझाया जा रहा है कि अनकंडीशनल लव चीज़ क्या होती है, बिना एक्सपेक्टेशन के आपको कैसे रहना है। हम क्या करते हैं, हम एक, एक कंट्रोल करके रखना चाहते हैं अपने पार्टनर को, हमें फ्री विल देनी पड़ेगी, चाहे आप हो चाहे आपका पार्टनर हो, दोनों को फ्री विल में रहना है, जीना सीखना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि हम किसी को बंदिश बना के या बंधक बना के नहीं रख सकते हैं। उनकी अपनी फ्री विल है, वो भी अपनी जिम्मेदारियों को निभाएँगे, आपको भी निभाना है। अब दोनों जब तक अपने अपने पैटर्न में फ्री नहीं हो पा रहे हो तो आप किसी को दबाव करके या कब्जा करने की कोशिश मत कीजिएगा। ये हम क्या करते हैं, हम लोग कंट्रोलिंग वे में कब्जा करने की कोशिश करते हैं, तुमने मुझसे प्यार कर लिया तो तुम मेरे हो गए, तुम में मेरा हक हो गया। देखो, इन पैटर्न से निकलना पड़ेगा। हमें इस प्यार को, जो लव है, डिवाइन लव है, डिवाइन की तरफ से दिया गया, इसको समझना पड़ेगा। हम इसे गलत ना लेके अगर हम पॉजिटिव होके अपना इनर वर्क अच्छे से करें और डिवाइन को सरेंडर होके करें तो सबसे बेटर है। अगर आपको सरेंडर नहीं करना आता तो डिवाइन आपको खुद से सरेंडर कराना भी सिखा देता है। जब तक हम इस इल्यूजन से बाहर नहीं निकलेंगे तो हम यहीं पे फंसे रह जाते हैं। इसलिए हमें समझ नहीं आता कि समय हमें क्या कह रहा है। अब छोटी-छोटी बातों को नोट करना शुरू करें। एंजल नंबर है, ड्रीम है, वो हमें क्या इंडिकेट कर रहे हैं। हर चीज़ का एक मीनिंग है, ठीक है। विदाउट एनी रीज़न आपको कुछ नहीं समझाया जाता। आप बिल्कुल इल्यूजन से बाहर आ जाएं। यहाँ डिवाइन आपको ऑलरेडी सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। तो मेरा आपको समझाना फ़र्ज़ है कि इस टाइम जो पार्ट चल रहा है ना, गो विद the flow में चलो। नहीं समझ आता ना, डिवाइन को बोलो, क्वेश्चन करो कि मुझे नहीं समझ आ रहा, मुझे पैटर्न आप क्लियर करवाओ। वो आपको अपना प्रोवाइड करवाते हैं, लेकिन आप मांगना तो शुरू करो। अपने अपने आप से कुछ क्रिएट मत करना शुरू करो कि अब इल्यूजन में आते हैं ना तो हम सौ चीज़ें ऐसी कर बैठते हैं, फिर हम ही पछताते रहते हैं कि अब हमारी हमारी जर्नी आगे क्यों नहीं बढ़ रही है। वो इसीलिए नहीं बढ़ रही क्योंकि हमने अभी तक सरेंडर किया नहीं है, हमें समझ नहीं आ रहा है। हम अपना ऊपर जो होता है ना कि ज़्यादा सियाने बनने की कोशिश करते हैं, फिर डिवाइन ने करना तो अपनी मर्जी से है, हम क्यों फिर डिवाइन के ऊपर क्यों ना सरेंडर करके चले। डिवाइन जो देगा एक्सेप्ट करते चले जाओ, एक्सेप्टेंस के पीछे ही तो रीज़न है, वही तो आपको बेनिफिट या आपको समझाएगा कि क्या होने वाला है आपकी लाइफ में। तो इस चीज़ को समझो। अभी आपके पार्टनर को डिटैच करना है, उनको स्पेस दे दो, अपने आप से वो सॉलिड कमिटमेंट लेके आने वाले हैं, उनको वहाँ तक समझने दो वो पैटर्न क्या चल रहा है। और आपको अगर लगता है कि नहीं समझ आ रहा तो डिवाइन को सरेंडर कर दो, ठीक है। पेशेंसली डील, हील करना सीखो और आगे ग्रोथ करते चलो। अपने पर्पस के ऊपर ध्यान दो कि मुझे क्या करना है, मैं टाइम वेस्ट ना करूं। ऑलरेडी अपना टाइम बहुत वेस्ट करते हो, सोचने समझने, overthinking जो आप यहाँ करते हो तो आपका वहाँ पे पार्टनर मिरर कर रहा होता है, आप ही के पैटर्न को फॉलो कर रहा होता है। तो आपको समझ नहीं आता कि हमारे वो ऐसा क्यों कर रहा है, नहीं, वो आप ही आप ही हो और आप ही के पैटर्न को फॉलो कर रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको देखना है कि अगर मेरा पार्टनर ऐसा कर रहा है तो मेरे इसका पीछे मेरा रीज़न है कि मेरे अंदर अभी भी वो चीज़ हिडन है, उसको सरफेस पे लाना है, इसलिए आपको इनर वर्क करना है, ठीक है। तो अब एक छोटा सा जो मैसेज था आप तक पहुंचाना था। अभी वो पैटर्न आपके पार्टनर साइलेंट है, समझ रहे हैं कि डिवाइन इंटरवेंशन है, डिवाइन ने ही सब कुछ किया है, तो वो भी डिवाइन को सरेंडर होकर डिवाइन की तरफ ही बढ़ रहे हैं, आपकी तरफ बढ़ेंगे लेकिन सॉलिड कमिटमेंट के साथ, ठीक है। तो अब ये न्यू बिगनिंग का टाइम है, मैंने बोला था मिरेकल वाला टाइम चल रहा है, कुछ ना कुछ मिरेकल्स होते जाएंगे। अब आपको समझ आना चाहिए कि वो हो क्या रहा है, क्योंकि कुछ लोगों को यहाँ पे मिथ रहता है कि आपने जो बोला वो नहीं हो रहा होता, वो खोलने के लिए आपकी आंखों की पट्टी खुलनी भी ज़रूरी है। हम लोग बहुत ऊपर डायमेंशन से देखते हैं तो हमें पता लगता रहता है, लेकिन आप वहाँ तक नहीं होते तो आपको नहीं समझ आता, तो अपने डायमेंशन के अकॉर्डिंग आपको समझ आता है, ठीक है जी। तो अब तक की थी करंट एनर्जी, मैं फिर मिलती हूँ न्यू अपडेट के साथ। Thank you.